आप देख रहे हैं A.B.P. News आज बीजेपी और बंगाल के लिए सबसे एहम तर। आज ड्रेमंद से अमित शाह बंगाल दौरे पर हैं। मंगाल दौरे के दौरान बीजेपी अध्यक्षु जेपी नड़ा पर हुए हमले के बार पहली बार शाह बंगाल में हैं। आज का अमित शाह का ये दौरा एक बार फिर तैय करेगा कि बंगाल बीजेपी का आखिर क्या होगा। यह मंता 2021 में भी अपना खिलाब बचा लेगी। इस्पर में फेले हुए बंगाली आज सोनार बांगला को ठून रहे हैं। मंता भी आखड़े देख लिए अब आने वाली विदानसभा चुना में भी पूर्ण बहुबत के साथ भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार यहां बनने वादी है। आने वाले चुनाओं में बंगाल में हम दोसों से ज्यादा सीटों के साथ भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनाने जा रहे हैं दोसों। बंगाल पर शाह का मास्टर प्लान शाह आज खीचेंगे बंगाल फतह की लकीर। आज मिशन बंगाल पर हैं बीजेपी के चानक क्यर। 2021 में बंगाल बीजेपी या ममता का होगा। बीजेपी के मास्टर प्लान और कहे जाने वाले ग्रैमंत्री अमिश्या के बंगाल पहुँचने की ये सबसे पहली तस्वीर है। कोलकता एरपोर्ट पर अपने समर्थकों के बीच पहुँचते ही अमिश्या ने हाथ उठा कर जीत का सिगनल दे दिया है। और यहीं से अमिश्या का मिशन बंगाल शुरू हो गया है। ऐसे अमिश्या अपने पहले बंगाल दोरे में 200 प्लस सीट जीतने का दावा कर चुके हैं। यह जो यात्रा चली है यह यात्रा रूकने वाली नहीं है। यह यात्रा जो 18 सीटों तक पहुँची है विदान सभा में दो तिहाई बहुमत के साथ भारतिय जनता पार्टी की सरकार बना कर समाप करें। ममता का किला भेदने के लिए कोलकता पहुँचे अमिच शाह आज बंगाल फत्य का खाखा तयार करेंगे। बंगाल के प्रभारी मंत्रियों के साथ शाह की आज एहम बैठक है। लेकिन उससे भी एहम है अमिच शाह का बंगाल में उन जगहों का दोरा जो बंगाल की यसमिता और संस्कृती से जुड़ा है। सुबह 10 बच कर 45 मिनट पर कोलकता के रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानन्द एंसेंट्रल हाउस और कल्चरल सेंटर पहुँचेंगे जहां वो स्वामी विवेकानन्द को श्रधांजली देंगे। यहां करीब आधे घंटे तक रुकेंगे। सुबह 11 बच कर 45 मिनट पर कोलकता एरपोर्ट से मिदनापूर हैलिपैट जाएंगे। मिदनापूर से हलिकॉप्टर के जरिये पूजा करने के लिए सिध्धैश्वरी मंतिर जाएंगे। इसके बाद खुदी राम बोस को श्रधांजली देंगे। फिर देवी महामाया के म संदिर में जाकर पूजा करेंगे। दोपहर देड़ बजे बेली पूरी गाउं में एक किसान के घर लंच भी करेंगे। करीब धाई बजे अमिश्या जनसवा को संबोधित करेंगे। जनसवा के बाद अमिश्या मिदनापूर हैलिपैट से हलिकॉप्टर में बैठ कर कोलक रिपटा एर्पोर्ट लोट आई गे word अमिश्या बंगाल के दो दिन के दोरे पर है इसके तायग़ बंगाल में बीजेपी और टीमसी के बीच छड़ी जंग के बीच कि अमिश्या का यह दौरा इसलिए भी एहम है क्योंकि बीजेपी अध्यक्ट जेपी नड़ा के काफिले पर हुए हमले के बार शाह पहली बार बंगाल में है अपने बंगाल दोरे के दोरान शाह ना सिर्फ कई सांस्कृतिक और राजनितिक कारिक्रम में हिस्सा लेंगे बलकि बंगाल के साथ प्रभारी मंत्रियों के साथ रननितिक बैठक भी करेंगे बंगाल में बीजेपी को जीत दिलाने के लिए बीजेपी ने साथ प्रभारी मंत्री नियुक्त किये हैं इन प्रभारियों में गजेंदर शिंग शिखावत, अर्जन मुंडा, संजीप, बालियान, मनसुक, मानविया के अलाबा उत्तर प्रदेश के डिप्टी सियम केशब, प्रसाद मौर्य और मद्द प्रदेश के ग्रेमंत्री नरत्तम मिश्रा शामिल है, बंगाल में पहले से मोचा समाले बीजेपी के नेता और कारिकरता लगातार टीमसी पर टीके हमले करते रहे हैं, और बंगाल जीत का दावा भी कर रहे हैं, जो बातामन बनी हुई है कि उस पार्टी में रहने का लायक प्रिवेश्ण नहीं है, ना लोक तंतर है कि पार्टी में ना कोई सम्मान है अमिश्या के बंगाल दोरे का मतलब साफ है BJP को बंगाल में मजबूत बनाना लोगसवा के बाद बिधान सवा में जीत सुनिशित करना यहनी BJP बंगाल फटह के लिए हर मोर्चे पर काम कर रही है जिसकी निगरानी खुद बीजेपी के चानक के कहे जाने वाले आमेशाह देख रहे हैं झाली त के चानक के ऑने शो खोशा हो पार चानक के चानक के जाने वाला लातक तो झाल तो खुद सकत हैक है जा सकती है canción के के अथिस साय tatव के प stack चानक के का और अउने लाद के घंक होज़ज बीजेख water